ओके, क्लास नाइन्थ के स्टूडेंट ज़रा देखिए ये जो सवाल है क्वेश्चन नंबर थर्टी टू किस तरीके से करेंगे हम। ये आपका शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन है, थ्री मार्क्स में आ सकता है। आपको क्या करना है, ये अगर इसके बराबर दिया है तो आपको इलेवन ब्रैकेट में p plus Q की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। ये बहुत ही ईजी होता है, बस आपको इसमें रेशनलाइजेशन आना चाहिए, ठीक है। तो हम इसको कुछ इस तरीके से लिख लेंगे जैसे कि मैंने यहाँ लिख रखा है ऑलरेडी। रेशनलाइजेशन में क्या होता है, जो आपका ये जो डिनोमिनेटर होता है नीचे अगर नेगेटिव है तो ऊपर जाके ये मतलब साइन चेंज हो जाते हैं, तो ये बन जाएगा आपका three plus two root five और ये भी हो जाएगा three plus two root five. फिर नेक्स्ट स्टेप में आपको क्या करना है, ये देखिए ये एकदम सेम नंबर बन गया, ये ये कंप्लीट, इसको ऐसे ब्रैकेट में रखोगे यानी कि ये भी सेम है ये भी सेम है, बेस सेम होता है तो पावर ऐड हो जाती है, यानी कि इसकी पावर वन है इसकी पावर वन है, तो ये स्क्वायर ही हो गया three plus two root five. Okay, this is your whole square. Upon में यहाँ पर देखिए, यहाँ नीचे हमेशा ए माइनस बी और ए प्लस बी का फॉर्मूला बनता है, तो ए माइनस बी और ए प्लस बी, ये क्या होता है आपका A square minus B square. Clear. A क्या है यहाँ पर, मान लीजिए थ्री है, थ्री का स्क्वायर माइनस बी जो है पूरा टू रूट फाइव है, टू रूट फाइव का whole square. Clear. Next step में ए प्लस बी का होल स्क्वायर, बहुत सारे स्टूडेंट अभी ये भी नहीं खोल पाते हैं अंडर रूट में किस तरीके से खोलना है किस तरीके से नहीं खोलना है, बट बहुत ही ईजी होता है, पता नहीं क्यों प्रॉब्लम होती है। देखिए ए स्क्वायर यानी कि यहीं पे दिखा देता हूँ मैं करके, ये आपका होगा ए स्क्वायर का मतलब थ्री, थ्री का स्क्वायर नाइन प्लस बी ये है आपका पूरा टू का square four, under root five का स्क्वायर फाइव, यानी फोर इंटू फाइव ट्वेंटी, ठीक है, दिस इज ट्वेंटी प्लस फिर ट्वाइस ऑफ ए बी यानी कि टू थ्री जा सिक्स, सिक्स टू जा ट्वेल्व, ट्वेल्व रूट फाइव, यानी कंप्लीट बना ट्वेल्व रूट फाइव अपॉन में this is your nine, three का square nine minus two two जा फोर, ठीक है, एंड फोर फाइव जा ट्वेंटी, यहाँ पर भी आपका कितना गया ट्वेंटी। क्लियर। जब इसको सॉल्व करेंगे तो क्या बनेगा आपका nine plus twenty nine, nine plus twenty कितना हो गया ट्वेंटी नाइन प्लस का ट्वेल्व रूट फाइव, ओके, और नीचे क्या आएगा आपका this is your nine minus twenty, this is your minus eleven, ठीक है, इस तरीके से आप लिख सकते हो। ओके, तो माइनस को यहाँ पे भी आप लिख सकते हो twenty nine plus two root five और अपन में इलेवन, और ये किसके बराबर दे रखा है, ये दे रखा है आपका P plus Q under root five, इस तरीके से। यहाँ तक आई होप समझ आ गया होगा। अगला देखें क्या करेंगे नेक्स्ट स्टेप में। देखिए आ, हमें क्या करना होता है, देखिए ये पी के साथ ये क्या है, पी वेरिएबल है, हमको कांस्टेंट मतलब कि देखो अंडर रूट फाइव को अलग रखना है और पी के साथ एक ऐसा वैल्यू रखना है जो कांस्टेंट हो और अंडर रूट फाइव को अंडर रूट फाइव के साथ कंपेयर करना होता है। यानी कि इसको अगर मैं खोलना चाहूँ तो ये मेरा कुछ ऐसे खुलेगा minus twenty nine by eleven, ठीक है, और आपका ये बन जाएगा यहाँ पर, आ, चाहे तो माइनस कॉमन भी ले सकते हो, अगर माइनस कॉमन लोगे तो ये आपका माइनस रह जाएगा यहाँ पर ट्वेंटी नाइन बाई इलेवन, और ये भी आपका क्या बन जाएगा फिर माइनस का ट्वेल्व रूट माइनस का ट्वेल्व रूट फाइव, ठीक है, इस तरीके से क्लियर। या फिर एक मिनट, इसको हम ऐसे ना लिखकर इसको हम आ, इसको चाहो तो आप इसके साथ मल्टीप्लाई भी कर सकते हो, इलेवन है ना आपका, इसके साथ मल्टीप्लाई भी कर सकते हो, माइनस इलेवन पी क्यू हो जाएगा, ओके, और ये हो जाएगा इलेवन क्यू रूट फाइव। तो इस तरीके से भी लिख सकते हो। देखिए यहाँ पर twenty nine plus twelve root five is equal to में माइनस इलेवन पी और ये भी माइनस माइनस क्यू और इलेवन अंडर रूट फाइव, ठीक है, इस तरह से मल्टीप्लाई कर दिया हमने, ओके। अब ये रूट फाइव वाले को इससे कंपेयर कर देंगे हम, मैं बना देता हूँ आपका कुछ इस तरीके से। इस वाले को देखिए, ये वाले को इसके साथ हम कंपेयर करेंगे क्योंकि रूट फाइव यहाँ पर है, रूट फाइव यहाँ पर है, और इस वाले को इसके साथ कंपेरिजन कर देंगे, ठीक है। तो देखिए माइनस इलेवन पी को कंपेयर कर दो उनतीस से, तो पी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, उनतीस बटे माइनस ग्यारह, ये तो आपकी पी की वैल्यू हो गई। नेक्स्ट क्यू की क्या आएगी, देखिए यहाँ पे कर देता हूँ मैं, twelve under root five is equal to minus Q into eleven under root five. अब देखिए रूट फाइव से रूट फाइव कैंसिल आउट हो जाएगा, तो क्यू की जो वैल्यू बचेगी आपकी, तो क्यू को हम यहाँ लेते हैं तो पॉजिटिव हो जाएगा, क्लियर, आ, मतलब सॉरी क्यू पॉजिटिव नहीं होगा, ये तो आपका क्या है, आ, इस तरीके से हम लिख सकते हैं माइनस का इलेवन अपॉन में ट्वेल्व, ठीक है। तो देखिए ये क्यू आपका ये आ गया माइनस माइनस बारह बट्टे ग्यारह लिख सकते हो, इसको माइनस उनतीस बट्टे ग्यारह लिख सकते हो, क्लियर। अब हमको क्या करना है, इलेवन पी प्लस क्यू निकालना है, तो इसका फाइनल लास्ट स्टेप क्या होगा आपका, eleven into P plus Q, ये करना है। तो यहाँ पर देखिए ग्यारह, पी कितना आया आपका, ये आएगा माइनस उनतीस बट्टे ग्यारह और प्लस क्यू कितना आएगा, आ, ये ब्रैकेट में लिखो माइनस ग्यारह बट्टे ग्यारह, बारह बट्टे ग्यारह सॉरी, ठीक है, ओके। फिर ग्यारह ग्यारह एलसीएम आ जाएगा, ठीक है, ग्यारह ग्यारह एलसीएम आ गया, यहाँ पर सीधा माइनस उनतीस और प्लस माइनस माइनस बारह, और देखिए ग्यारह से ग्यारह कट जाएगा और माइनस ट्वेंटी नाइन और माइनस थर्टी एट कितना होगा, नौ दो ग्यारह का एक और दो एक तीन और एक चार, यानी कि माइनस का फोर्टी वन। ये आपका कुछ इस तरीके से आंसर आ जाएगा। I hope आपको इस टाइप के क्वेश्चन को करने में कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, बहुत ही ईजी है, ठीक है। ऐसे बहुत सारे सवाल हैं जो आप कर सकते हो, बस बेसिक क्लियर होना चाहिए, ठीक है। Thank you.